हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके बीच रखने वाली हूँ इस वीडियो में ये इम्पोर्टेंट बातें जो कि प्रेगनेंसी के पांचवें महीने में क्या-क्या डेवलपमेंट होता है, शिशु के ग्रोथ कितना होता है, वजन कितना होता है और गर्भवती महिलाओं के बॉडी में कौन-कौन से सिम्टम दिखने लगते हैं जो पहले से दिखते हैं, जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में सिम्टम है वो पांचवें महीने में नज़र आते हैं या नहीं आते हैं। टोटल सारी चीज़ों पे चर्चा करेंगे। तो वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी का पांचवा महीना जो होता है बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि आपके जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बहुत सारे सिम्टम, बहुत सारे हार्मोनल बदलाव आते हैं आपके बॉडी में जो दिख रहे होते हैं, वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी होती है। जैसे कि आपको मितली आना, सिर में चक्कर आना, उल्टी होना, नोजिया वोमिटिंग होना, ऐसे बहुत सारे प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आपको देखने को मिलते होंगे। बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स आती हैं। लेकिन जैसे ही फर्स्ट ट्राइमेस्टर ख़त्म होता है, सेकेंड ट्राइमेस्टर के पांचवें महीने में आपको ऐसा कुछ भी फील नहीं होता है, ऐसा कुछ भी आपको नज़र नहीं आता है, जो कि बहुत ही सुंदर बात है। खास करके इस समय गर्भवती महिलाओं का स्किन जो है, स्किन का कलर जो होता है बहुत ही ग्लोली सा होने लगता है, क्योंकि इस समय खान पान, डाइट भी अच्छे से पचने लगता है, बच्चे का विकास धीरे धीरे होता रहता है। यदि गर्भवती महिला का डाइट अच्छे तरीके से हो रहा है, उसमें सारे प्रकार के मिनरल्स जा रहे हैं, विटामिन जा रहे हैं, उससे बॉडी में अच्छी प्रकार की हीमोग्लोबिन बन रही है, पॉजिटिव दिख रहे हैं, इसके कारण स्किन में बहुत ज़्यादा आपको बदलाव आते हैं। ऐसे में कहा जाता है कि अगर गर्भ में लड़का रहता है तो पांचवें महीने तक बहुत ही आसानी से दिखने लग जाता है। अल्ट्रासाउंड में बहुत जगहों पे अवेलेबल हो चुका है कि यदि गर्भ में लड़का रहता है तो बहुत ही आसानी से उसका प्राइवेट पार्ट डेवलप हो चुका रहता है, और गर्भ में यदि लड़की रहती है तो लड़की का भी प्राइवेट पार्ट, यूट्रस वगैरह का भी अच्छे से ग्रोथ हो चुका रहता है। इसलिए फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के पांचवें महीने बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यहाँ तक कि गर्भवती महिलाओं के लिए प्रेगनेंसी की शुरुआत से ही एक एक पल उनके लिए यादगार पल होते हैं, इम्पोर्टेंट ही होते हैं। लेकिन प्रेगनेंसी में बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स भी आती रहती हैं सामने, जिसके कारण थोड़ा सा दिमाग डाइवर्ट हो जाता है। वो होता है फर्स्ट ट्राइमेस्टर में और लास्ट मंथ में, यानी कि नौवें मंथ में। बाकी बीच का जो पीरियड टाइम होता है वो बहुत ही इंजॉय करने वाला पीरियड टाइम होता है, इसलिए ये पांचवें महीना बहुत ही खास है। इस समय शिशु का वजन ढाई सौ से पौने तीन सौ ग्राम तक के बीच में हो जाता है। इस समय शिशु टमी में हाथ पैर भी हिलाने लग जाता है, सर भी हिलाने लग जाता है। यहाँ तक कि ऐसे सरल भाषा में कह सकते हैं कि शिशु का हलचल मूवमेंट बहुत ही अच्छे प्रकार से फील होने लग जाता है। जो महिला पहली बार भी प्रेग्नेंट होंगी उनको भी अच्छे तरह से फील हो सकता है प्रेगनेंसी के पांचवें महीने में। जबकि शिशु का मूवमेंट तीसरे या चौथे महीने के शुरुआती से ही शुरू हो जाता है, लेकिन जो महिला फर्स्ट बार प्रेग्नेंट होती है उनको थोड़ा सा समझने में, फील करने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। इसलिए पाँचवें महीने तक यदि आपके प्रेगनेंसी में बच्चे की मूवमेंट फील नहीं हो रही है तो आप अपने गायनाकोलॉजिस्ट से संपर्क कर सकते हैं, उनसे अपनी सारी डिटेल इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं। पाँचवें महीने प्रेगनेंसी की सबसे खास बात यह है कि प्रेग्नेंट महिला को बार बार भूख लग सकती है उनको, क्योंकि बच्चे को भी इस समय जैसे बच्चे पेट में हलचल कर रहे हैं उनको भी ऊर्जा की ज़रूरत होती है। इसलिए बहुत ज़्यादा प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा गर्भवती महिलाओं को भी ऊर्जा की ज़रूरत होती है, इसी कारण से उनको बहुत ज़्यादा भूख भी लग सकती है। इस समय टमी का आकार भी आपको अच्छे खासे दिख सकते हैं। इस समय आपको ब्रेस्ट का साइज भी पहले की अपेक्षा ज़्यादा बढ़ गया होता है। तो इस समय आपको क्या करना चाहिए, पहले से एक साइज ज़्यादा आपको ब्रा लेनी चाहिए। और बहुत सारे महिला कंफ्यूज रहती हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान आपको पैंटी पहननी चाहिए या नहीं। अगर आप कंफर्टेबल रहते हैं तो आप पहन सकते हैं, हर एक महीने एक साइज आप बढ़ा सकते हैं या हर एक ट्राइमेस्टर में आप एक या दो साइज बढ़ाकर यूज कर सकते हैं। अगर कंफर्टेबल नहीं है, आपके बेबी बम्प में कोई दिक्कत आ रहा है, अगर आपके प्राइवेट पार्ट में बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है तो आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट खास बात यह है, सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट बात यह है कि प्रेगनेंसी के पाँचवें महीने से आपको बहुत ज़्यादा क्रेविंग भी बढ़ने लगती है। जैसे कुछ चटपटा खाने की, नमकीन खाने की या कुछ आपको मीठा खाने की, जैसी आपकी पसंद हो उस टाइप की आपकी क्रेविंग भी बढ़ सकती है। तो आप अपने मन को ना मारिए, क्रेविंग को ना मारिए, आप अपने डाइट के अनुसार क्रेविंग को आप अपने डाइट के अनुसार क्रेविंग को मिटाने के लिए जैसा आपका क्रेविंग हो, जैसा आपको पसंद हो वैसा आपने थोड़ी सी यूज कर सकते हैं, थोड़ी ही मात्रा में। अगर वो अगर डीप फ्राई वाली फूड है तो उसे थोड़ा ही प्रेफर करें, क्योंकि उससे आपको विटामिन्स और मिनरल्स नहीं मिलेंगे। पेट तो भर जाएगा लेकिन पौष्टिक आहार जो है आपके बच्चे के लिए वो सही नहीं होगा, नहीं आपके बॉडी के लिए। तो ये सब रही संपूर्ण जानकारी प्रेगनेंसी के पाँचवें महीने में, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट होता है। I hope कि ये वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you, thanks for watching.